उत्साह में भरे हुए लक्षमन की भावी का काम करने जाना हूं खट-खट-खट-खट-खट पहुंचे जैसे ही जौपणी के दर्वाजा खोला रंदर घुसे देखा और मिला सुचके देखिए क्या बीती होगी जिससे बिना बात किये चले आए जिससे बिना अनुमत ही लिए चले आए इस मंच उपर तीन दिन से मेरे पारशमे आशिरवाद की मुद्रा में शेश नाग के प्रतरिदी लक्षमन लाल खड़े हैं उनके लिए पहली बार एक तंगती पढ़ रहा हूं उमा कांत जी की आए यह वा राम की उझली परचाई है बाब ने अच्छी बात लिखी है बारही से निज हित्पति जानी लचमन राम चरन रतिमानी अ मेरा एक बड़ा प्रियक कवी है बच्च्छ वो लकीम्पुर से आग एक गाव में रहता है गयान परकाश अकुल जान चंद बेजा रा तोड़े थोड़े अंतर पर पालने में लिटाए गए कि पालने में लखनवे राम जी लिटाए गए लेटते ही करुणा सदन चुप हो गए राम तो लेटते ही चुप होगे हलका था पालना हिला वशिष्ट कड़े हैं दृश्रत कड़े हैं माएं खड़ी हैं मंगल स्वस किन्तु लक्षमन कुछ ऐसा तेज रोये उन्हें, रोता देक धरती गगन चुप हो गए, बहुत रोये, राजवैद आये कोई रोगन बता सका तो, जोतिशी भी करके यतन चुप हो गए, और लक्षमन कैसे चुप हुए रोते हुए, गुरु ने उठाया और लखन को राम के चरन में लिटाया तो, लखन चुप हो गए, और वो नोईडा वाले, आमने परसों बताये थे आपको, कि कुमार जी अपने अपने राम करानी है, अनका क्या हो गया, और छोटे भाई से मुकदमा चल दा था, जमीन का वो जीत गया, वाह, राम की कहानी सुनेंगे भाई पर मुकदमा करके, नेतिकता को कोई कुवा भी ना मिले जिसमें डूब के मर जाए, दूसरी माह हमारी मासमित्रा, लक्षमन पूछने के लिए गए कि माह, मैं अयोध्या में रहूं, यह भाई जंगल जाए उनके साथ, जला जाओं, तुमाने क्या का? अयोध्या? कौन से अयोध्या? जो पे राम सिया वन जाएं, सुमित्रा जैसी मा, लक्षमन जैसा प्यारा सा बच्चा, कहती है बेटा, जो पे राम सिया वन जाएं, अवद तुमार काम का चुनाएं, अवद में तुमार क्या काम हैं? जहां राम है वही है अदिया एफ दुम्हार काम के चुने और राम तो फिर भी हमारी माँ के साथ है सीता के एक सत्संग है एक स्नेह की डोर है माना की ग्रेहस्त में नहीं है तपस्या का जीवन है लेकिन फिर भी एक दूसरे की सुनतो रहे हैं और यहां पती-पत्नी बेटे हो तो वो इस बात को मैसूस करेंगे जो 20 वर्ष, 25 वर्ष बिता चुके हैं एक समय आता है जब आपका कोई प्रेम का बहुत जादा दोर नहीं होती एक दूसरे के सहाचरे की होती है कि रहनी चाहिए यहीं और पती को भी लगता है यह रहनी चाहिए और पत्नी को भी लगता है कि रहना चाहिए हमारे महेश्वर तिवारी ने पंक्ती लिखी है इस हॉल में बैटी सारी भावियों को और माओं को समर्पित करता हूँ एक तुम्हारा होना क्या से क्या कर देता है एक तुम्हारा होना क्या से क्या कर देता है बे जुबान छद दीवारों को घर कर देता है राम के साथ तो फिर भी सीता है हमारी माता औरमिला तो अकेली है उनसे तो पूछा भी नहीं गया है कि अनुमती ली जाए के मिली जाए एक द्रश्य है चित्रकूट में जहां पहली बार उरमिला, मांडवी और शुतकीर्ती आई है अपनी सास के साथ राम को मनाने तो सीता तो बड़ी बहन है बड़ी बहन है छोटी बहनों का हित समझती है लड़कियों में होता है कि छोटी की बाद समझ लेती है माता पिता के अवश्रक्तानियोती खुदी कर देती है सीता समझ गई कि उरमिला आई है और संकोच में अपने पती से मिली भी नहीं रही है और लक्षमन इतना संकोची है कि मिलेगा भी नी उरमिला से तो भावी ने बुला के का कि बिटा इधर आओ लक्षमन इका जी भावी वो मेरी कुटिया में बिटा फूलों की डाली रखी है उजरा डाली उठालाओ माला बनानी है देवताओं के लिए उनको पता है कि उनकी कुटिया में अरमिला बैठी है उन्हें लगा इस बहाने ही दोनों थोड़ा मिल लेंगे उत्साह में भरे हुए लक्षमन के भावी का काम करने जाना हूँ खट-खट-खट-खट-खट पहुचे जैसे ही जौपणी के दरवाजा खोला रंदर गुसे देखा और मिला सोचके देखिए क्या बीती होगी जिससे बिना बात किये चले आए जिससे बिना अनुमत ही लिए चले आए सब्त पेदी के साथ फेरों में जिसके साथ शपत खाई थी कि तेरा साथ नहीं छोड़ूँगा राम के अनुराग में जिससे छोड़ कर चले आए वो उर्मिला और जिसने अपनी बड़ी बहन सीता को आदर्शमाना और इस बात को स्वीकार कर लिया कि कोई बात नहीं चले गए तो कोई बात नहीं वो लक्षमन दोने दूसरे के साथ कैसे सामने आये हो उर्मिला खड़ी होई मुस्कुराई मेरे उपवन के हरिन मेरे बाग के हिरन क्या बढ़िया बात कही है कलकत्ता वालो मेरे बाग के हिरन मेरे उपवन के हिरन आज वनचारी मेरा हिरन आज गल जंगल गूम रहा है रगली पंक्ति क्या बोली इस पर आप माता और मेला को याद करना मेरे उपवन के हिरन आज वनचारी मैं बाढ़ नलूगी तुमें तजो बहे भारी छोड़ो दरो मत मैं तो देखने आई हूं कि मेरे उपवन में जो हिरन खेलता था जंगल में कैसा कूद रहा है उनका मन बढ़ा कर रही है और लक्षमन ने भी कितनी अद्वुद बात कही लक्षमन ने कहा कि तुम मेरी केवल पतनी नहीं हो इस पर भी लक्षमन को तारीब देना आशिरवाद लेना उनसे कि हम उन्हें स्मरन कर रहे हैं लक्षमन ने कहा कि भाबी की बहिना तुम तुम केवल पत्नी नहीं हो तुम जगत जननी भाक्तिश्वरी सीता की छोटी बहन हो उनके योग्यवर है राम ट्रेलोग के का स्वामी तो ऐसी ही पत्नी सिसात्वरता लेकिन मुझे पता नहीं के मैं इतना योग्य हूँ जगजननी की छोटी बेहन का पती बन सकूं। मैं उस योग्य बनने के लिए जंगल में आया हूं आज कि मैं तेरे योग्य बनने के लिए अपावी की भगनी तुम केवल अर्थ नहीं मेरे उपभोग। तपने दो वनमे कुछ मुझ को बनने दो केवल निजयोग के हैं। मुझे थोड़ी पपस्या करने दो अपने लायक बनने तुम तो कौन हो मेरी पत्नी थोड़ी हो तुम तुम पहले सीता की बहन हो खांदान। और में केवल राम की पीसे चलने माल लड़का मुझे इस लाइक तुम ने दो कि सीता माता किसी को परिषे कराएं। और कहें कि ये मेरी चोटी बहन का पती है। आसी योग तुम ने दो.